Hello everyone, so good morning to all of you and welcome to logic pathshala. My name is Himani Chauhan and आज के इस वीडियो में देखिए हम पढ़ेंगे ऑटोबायोग्राफीज। बिल्कुल जो बहुत ही ज़्यादा फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, सो उनकी बहुत फेमस बुक्स हैं जो उन्होंने खुद के खुद से लिखी है। Autobiography का मतलब होता है जो आपकी खुद के जीवन के बारे में जो लिखा होता है, जो आप खुद उसको लिखते हैं, उसे हम Autobiography बोलते हैं, ठीक है। तो आज हम बहुत ही फेमस फेमस पर्सनालिटीज़ की, चाहे वो आपका स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, चाहे पॉलिटिशियंस हो, ठीक है, इन सभी की हम लोग अच्छे से आ, बिल्कुल ट्रिक वाइज यहाँ पर करेंगे। आपके लोग की मेमोरी टेक्निक का यूज़ करेंगे ताकि आपका एग्ज़ाम में कभी भी गलत ना हो, ठीक है। बहुत बार देखा गया है कि क्वेश्चन बहुत बार पूछ लिया जाता है, सो ये आपका पार्ट फर्स्ट रहेगा क्योंकि काफ़ी सारी बुक्स हैं, तो बाकी जो बची बुक्स होंगी जो इंपॉर्टेंट है वो हम पार्ट नंबर सेकंड में कंप्लीट करेंगे, ओके। और इस वीडियो का पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगी टेलीग्राम ग्रुप से। अगर आपने मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकती हैं। तो चलिए फिर फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत मज़ेदार tricks होने वाली हैं, तो बिल्कुल भी स्किप ना करें इस वीडियो को, ठीक है। बुक्स यहाँ पर देखो है इनके ऑथर जिनकी Autobiography होगी, और यहाँ पर बुक का कवर पेज भी दिया है ताकि आपको रिमेंबर हो सके, आपको लंबे समय तक याद रह सके, ठीक है। और लास्ट में हम छोटा सा रिविज़न भी करेंगे। तो देखिए सबसे पहली बुक हमारे पास क्या है, विंग्स ऑफ फायर, जिसके ऑथर हैं, मतलब किसकी Autobiography है ये, एपीजे अब्दुल कलाम जी की, ठीक है। ऑथर मतलब उनकी लिखी गई है तो उनकी Autobiography है, ठीक है। याद करने का तरीका देखिए क्या है, विंग्स ऑफ फायर। देखिए विंग्स यानी पंख में आग लग गई। पंख होते हैं ना बड़े सुंदर सुंदर होते हैं, मान लीजिए कोई बहुत सुंदर पंख है, लेकिन भाई जब उसमें आग लग जाएगी तो वो कैसा हो जाएगा भैया, वो तो काला हो जाएगा, है ना। काला तो काला से क्या हो जाएगा, देखो काला से कलाम में आ रहा है, देखो काला, ठीक है। और आप उसे कितना भी धुलोगे तो वो साफ नहीं होगा क्योंकि वो जल गया है, है ना। तो दुल दुल अब्दुल में धुलना भी ऐसे कुछ आ रहा है, तो छोटी सी ट्रिक हमने बनाई है बस, ओके। सो बस हम लोग ये tricks की हेल्प ले रहे हैं यहाँ पर, और कोई किसी ट्रिक को गलत नहीं लेके जाएगा, ठीक है, ओके। तो एपीजे अब्दुल कलाम जी की Autobiography कौन सी है, विंग्स ऑफ फायर। अगला देखो क्या है, ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर, और इसके आ, किसके Autobiography है ये, बराक ओबामा की। तो याद कैसे करें, देखो हमारे जो फादर होते हैं ना, सभी के फादर, उनके सपने बहुत बड़े होते हैं। देखा होगा ना फादर्स हमारे कितने हमारे लिए सपने देखते हैं, और हमें कोशिश करनी चाहिए कि उनके सपनों को पूरा कर सके। वो बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है। तो फादर के सपने बहुत ही क्या होते हैं, बड़े होते हैं। तो थोड़ा सा देखो बड़ा बड़े थोड़ा सा रिलेट करना, बिकॉज इसकी कोई और ट्रिक नहीं मिल रही थी। सो इस तरीके से थोड़ा सा हम लोग हिंट ले लेंगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है देखो मैटर्स ऑफ डिस्क्रिशन। डिस्क्रिशन का मतलब होता है, देखो या तो इसका आप मतलब निर्णय भी बना सकते हो या फिर इसका मतलब बुद्धिमानी भी होता है, ठीक है, दोनों में से कोई सा भी।
लेकिन हम लोग निर्णय से यहाँ पर ट्रिक बनाएंगे कि कोई भी निर्णय लेना हो, मतलब कोई भी मैटर हो, है ना, कोई भी मैटर आपका चल रहा हो, तो निर्णय ना अंदर जाके लेना चाहिए। बाहर निर्णय ले लोगे तो मार भी पड़ सकती है। तो अंदर से इंदर हो जाएगा और मार पड़ सकती है मतलब कुमार। तो इंदर कुमार गुजराल जी की जो Autobiography है उसका नेम क्या है, मैटर्स ऑफ डिस्क्रिशन, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों को ये भी थोड़ा बहुत क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर मुझे आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ट्रिक कैसी लगी, पसंद आई tricks? बिल्कुल अच्छी tricks हैं जिनको आप बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं। आ, मतलब हर जगह आप लोग इसको, जैसे कोई एग्ज़ाम आया तो वहाँ पर भी यूज़ हो सकती है, क्लियर। और अगर हम बात करें, देखो इंदर कुमार गुजराल जी की बात कर लेते हैं, तो ये हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, ओके। नेक्स्ट देखो क्या है, डॉटर ऑफ डेस्टिनी, जो किसकी Autobiography है भाई, बेनज़ीर भुट्टो जी की है, ओके। तो कैसे याद करें, देखो इसको, बेनज़ीर भुट्टो जो है वो पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हैं, ध्यान रखेंगे। और देखो डॉटर्स जो है ना, मतलब कहते हैं ना किस्मत वालों को बेटियां मिलती है, है ना, तो बेटियों को ना जंजीरों में नहीं रखना चाहिए, ठीक है। क्या बोला मैंने, बेटियों को जंजीरों में नहीं रखना चाहिए। तो बेनज़ीर, ठीक है, बेनज़ीर यानी जंजीर, ऐसे थोड़ा थोड़ा रिलेट हो जाएगा। किसको नहीं रखना चाहिए जंजीरों में, डॉटर्स को, क्योंकि वो किस्मत से मिलती हैं, क्लियर, ऐसे याद हो जाएगा। आगे देखो क्या है, एन Autobiography टुवर्ड फ्रीडम। ये Autobiography किसकी है, जवाहरलाल नेहरू, जो कि हमारे इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, ओके। तो इसको कैसे याद करेंगे, देखिए फ्रीडम में ना, जब फ्रीडम हो रही थी, जब फ्रीडम की जंग चल रही थी, तो आज़ादी में ना हर जवान ने पार्टिसिपेट किया, हर जवान सामने निकल के आया और हमारी फिर क्या नहीं हुई, हार नहीं हुई, हम आखिर में जीत गए, ठीक है। तो फ्रीडम की तरफ क्या हुआ, फ्रीडम की तरफ जब हम गए तो हर जवान आगे निकल के आया। तो जवान मतलब जवा, और हार भी देखो यहाँ पे आ रहा है, तो जवान और हार को मिला दो तो जवाहर लाल नेहरू की Autobiography, ठीक है। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है, आत्मकथा। आत्मकथा यहाँ पे किसकी Autobiography है, राजेंद्र प्रसाद जी की Autobiography है। आप कैसे याद करें, राजेंद्र प्रसाद हमारे इंडिया के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, याद रखिएगा। तो देखो बहुत इजी है इसकी, तो यहाँ पे कथा आ रहा है ना, अब कथा जब समाप्त होती है, एंडिंग हो जाती है, तो क्या मिलता है, प्रसाद मिलता है, बड़ा मज़ा आता है बस। तो कथा में एंडिंग, कथा में क्या मिलता है, प्रसाद मिलता है, ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद जी। उसके बाद देखिए क्या है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी की Autobiography का नाम है इंडिया विंस फ्रीडम, ओके। अब इसको कैसे याद करेंगे, तो देखो हमारा जो, अ, इंडिया से यहाँ पे हम निकालेंगे कि इंडिया फ्रीडम, मतलब इंडिया को जो फ्रीडम मिली, तो ये समझ लो कि मौला, जो हमारे मौलाना हैं, मतलब जो हम, जो मतलब मुस्लिम्स में होते हैं ना, मौला, जिनको जिनकी वो प्रार्थना करते हैं, ठीक है, तो उन्होंने हमें आज़ाद कर दिया। ऐसा आप समझ लिए कि इंडिया की क्या हुई, जीत हुई, इंडिया को फ्रीडम मिल गई। तो भाई जो हमारे ईश्वर हैं, हमारे मौला जी हैं, उन्होंने हमें क्या कर दिया, आज़ाद कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से आपको याद आ रहेगा। उसके बाद है changing India, doctor Manmohan Singh की है Autobiography, ठीक है, 2019 में आई थी ये, तो बहुत मतलब लेटेस्ट वाली तो ध्यान रखेंगे, वैसे सभी ध्यान रखेंगे। तो देखो हमारा जो मन है ना, मन देखो एक जगह कहीं टिकता है, नहीं टिकता ना, हर टाइम चेंज होता रहता है, कभी कोई चीज़ अच्छी लगती है, कभी कोई चीज़ अच्छी लगती है, तो मन चेंज होता रहता है। तो मन यानी मनमोहन और चेंज से चेंजिंग हो जाएगा। उसके बाद है नेल्सन मंडेला जी की Autobiography है long walk of freedom, long walk to freedom. और नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, ठीक है। तो कैसे याद करेंगे, देखो भैया फ्रीडम अगर चाहिए ना, तो फ्रीडम चाहिए तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए, सन को ना लंबा चलना होगा, डेली चलना होगा, तभी फ्रीडम मिलेगी, ऐसे तो नहीं मिलेगी एक जगह बैठे बैठे। तो सन यानी नेल्सन, चलना होगा यानी वॉक, लंबा चलना होगा, चलने से काम नहीं चलेगा भाई, फ्रीडम चाहिए तो लंबा चलना होगा, तो लंबा चलना मतलब लॉन्ग वॉक, ठीक है। नेक्स्ट है देखो memoirs of the second world war, जो, जो कि विंस्टन चर्चिल की Autobiography, और विंस्टन चर्चिल यूके यानी यूनाइटेड किंगडम के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, ठीक है। तो देखो बहुत ईजी है, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी, अरे कोई सी भी वर्ल्ड वॉर हो वो चर्चे में तो रहेगी ना, हमेशा चर्चे में रहेगी, इतने लोग मारे जाते हैं वॉर में, तो भाई जो वर्ल्ड वॉर है उसकी सारी जो मेमोरीज़ हैं, तो मेमोयर से थोड़ा सा मेमोरीज़ बन जाएगा, हमेशा चर्चे में रहेगी, तो चर्चे से चर्चिल हो जाएगा। आगे देखो क्या है, माई लाइफ, माई लाइफ किसकी है, बिल क्लिंटन की है। तो बिल क्लिंटन अमेरिकन पॉलिटिशियन है ये। और देखो लाइफ में ना बिल बहुत होते हैं, बिल का मतलब कभी बिजली का दे दो, कभी गैस का दे दो भैया, कभी घर का बिल, कभी किसका बिल, कभी किसका बिल, तो लाइफ में बिल ही बिल हैं, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर लोगे, क्लीन नहीं है लाइफ। नेक्स्ट है our house is on fire, और ये किसकी बुक है, ग्रेटा थनबर्ग। ग्रेटा थनबर्ग का तो नाम आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, है ना, ये एनवायरनमेंट के लिए बहुत काम करती हैं। सो देखो हाउस, हमारा जो घर है ना, आवर हाउस, वो ही ग्रेट होता है। घर से अच्छी जगह कोई नहीं होती, घर ही कहते हैं ना स्वर्ग होता है, तो घर हमारा ग्रेट है सबसे, ठीक है। बाकी का भूल जाओ, आवर हाउस से ही आपको याद आ जाएगा बिल्कुल एक साथ ही। नेक्स्ट देखो क्या है, बिकमिंग मिशेल ओबामा। तो ये आप प्लीज़ डायरेक्ट याद कर लो, या अगर, अगर आप इसकी कोई भी ट्रिक बना सकते हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, मुझे बहुत खुशी होगी, क्योंकि इसका कोई यूनिक सा ट्रिक नहीं मिल रहा था, ठीक है।
आगे देखो क्या है, I am Malala, ये तो यार डायरेक्ट याद हो जाएगा आपको, मलाला यूसुफज़ई की है, नाम ही इसमें आ रहा है देखो, तो इसको तो आपको बिल्कुल मतलब रटने की या कोई ट्रिक बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम बिल्कुल, चलिए आगे देखिए कुछ स्पोर्ट्स पर्सन की यहाँ पर Autobiography है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक जैसे a short history my obsessive journey to Olympic golds, ये अभिनव बिंद्रा की क्या है, Autobiography है, ठीक है। याद करें फिर थोड़ा सा, देखो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं। अभिनव बिंद्रा शूटर, ये तो आपको पता होगा ना कौन सी स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं ये, तो ये बिलोंग करते हैं शूटिंग से। तो भाई शूटिंग में तो शूट वैसे ही आ रहा है कि शॉट लगाते हैं, तो भाई शॉट तो यहाँ पे भी आ रहा है, तो बस यहाँ पे याद हो जाएगा। Serve to win, serve to win किसकी है, नोवाक जोकोविच की है। तो देखो अगर आपको विन चाहिए, मतलब अगर आपको जीतना है तो ये नो आपको छोड़ना पड़ेगा, मतलब नो की सर्विस छोड़नी पड़ेगी तभी जीत पाओगे। और नोवाक जोकोविच में स्टार्टिंग में नो आ रहा है तो यहाँ से आपको याद हो जाएगा, राइट। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट बुक पे। कपिल देव की Autobiography है स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट. तो भैया दिल से निकल के बात आ रही है, तो देखो जो देवता होते हैं, कपिल देव में देव आ रहा है ना, देव लोग दिल में बसे होते हैं, स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, बिल्कुल स्ट्रेट दिल में बसे होते हैं देव, देव हमारे, ठीक है। पूजा वगैरह हम लोग करते हैं तो बस देवता से हार्ट का कनेक्शन हो जाएगा। अनब्रेकेबल लिखी है मैरी कॉम की Autobiography है। अरे मैरी कॉम तो हर कोई जानता होगा, इंडियन बॉक्सर हैं ये और अनब्रेकेबल है, इन्होंने अपनी लाइफ में अनब्रेकेबल काम किया है। या भैया ये बॉक्सिंग करती हैं तो टूटता फूटता तो मतलब बॉक्सिंग में बहुत ब्रेक लगते हैं, ऐसे भी याद कर सकते हो, मार बहुत पड़ती है, ठीक है, कभी कुछ ब्रेक हो गया, कभी कुछ ब्रेक हो गया। उसके बाद देखिए क्या है, गोल्डन गर्ल जो कि Autobiography है पीटी उषा, ठीक है। पीटी उषा ये एथलीट है, इंडियन एथलीट, और ऐसे याद कर सकते हो। देखो उषा हम लोग कहते हैं जो किरण होती है, जो सन की रेज होती है ना, उनको उषा बोला जाता है। और बिल्कुल वो गोल्डन रंग की सुनहरी होती है, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे गोल्ड एकदम चमक रहा हो जैसे, है ना। तो उषा को गोल्डन से रिलेट करेंगे। उसके बाद देखिए faster than lightning my autobiography, बहुत ईजी है। उस, उसेन बोल्ट भैया ये इतना ही तेज़ दौड़ते हैं, ऐसा लगता है कि लाइट से भी तेज़ भाग रहे हैं, है ना। और जमाइका के हैं ये और बहुत तेज़ दौड़ते हैं, बिल्कुल लाइट जैसी स्पीड में। तो यहाँ से डायरेक्टली हमें उसेन बोल्ट का याद हो जाएगा। उसके बाद है वाइड एंगल जो कि अनिल कुंबले की Autobiography है। इसे कैसे याद करेंगे, देखो इसे ऐसे याद करेंगे कि कोई सा भी एंगल हो। अभी देखो कुंभ का मेला लग रहा है ना, तो कुंभ के मेले में अगर आप देखो ना, किसी भी एंगल से देख लो, इतना वाइड लगेगा भैया, इतने लोग लगेंगे, करोड़ों लोग लगेंगे। तो ऐसे याद कर लेंगे कि कुंभ के मेले में कहीं से भी कोई से भी एंगल से देख लो, हर तरफ भीड़ ही भीड़ होगी, ठीक है। उसके बाद है देखो कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स, ये है शोएब अख्तर की।
अक्सर क्या होता है, अक्सर शो के लिए, क्या मैंने बोला, अक्सर लोग शो के लिए मतलब दिखावे के लिए ना कंट्रोवर्सी करते रहते हैं, एक दूसरे की चुगलियाँ ही लगाते रहते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो शो से शोएब हो जाएगा, कंट्रोवर्सी चलती रहती है, इस तरीके से रिलेट करेंगे। अगला है देखो Rafa my story, Rafael Nadal, ये तो डायरेक्टली याद हो जाएगा, राफा राफेल नाम सेम सेम आ रहा है। उसके बाद देखो विश्वनाथन आनंद, और इनकी Autobiography कौन सी है, माइंड मास्टर। भाई ये वैसे भी माइंड मास्टर कहे जाते हैं चेस के, बहुत फेमस प्लेयर आप कह लो, चैंपियंस के चैंपियन है ये, ठीक है। तो माइंड मास्टर डायरेक्टली याद करेंगे विश्वनाथन आनंद। या कोई भी चीज़ आप माइंड से खेलोगे ना तो विश्व में अगर आपको मास्टर बनना है तो माइंड से खेलना पड़ेगा, ऐसे भी आप लोग याद कर सकते हैं इसको अगर डायरेक्टली याद नहीं है तो, ठीक है। आगे देखो क्या है, one century is not enough, Sourav Ganguly की Autobiography. एक सेंचुरी काफ़ी नहीं, क्या बोला मैंने, एक सेंचुरी काफ़ी नहीं भैया, हमें तो सौ सेंचुरी चाहिए, एक काफ़ी नहीं है हमारे लिए, सौ मतलब Sourav Ganguly. Okay, the test of my life, ये है युवराज सिंह की, ठीक है। तो लाइफ में क्या होना चाहिए भैया अगर राज करना है, युवराज में आ रहा है ना राज, तो हर टेस्ट में पास होना पड़ेगा, तभी आप लाइफ में राज कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद देखो sunny days and autobiography Sunil Gavaskar की। तो जो सनी डेज होते हैं ना, मतलब बहुत ही बढ़िया से दिन लगते हैं, एकदम सनी सनी सी धूप निकल रही है, मज़ा आ रहा है बिल्कुल, और बिल्कुल ऐसा लग रहा है गाने का मन करता है, बस मज़े में लहरा रही हूँ पतंग इधर से उधर, है ना, थोड़ा ऐसे याद करेंगे। उसके बाद है देखो सिक्स मशीन क्रिस गेल की Autobiography. तो क्रिश से तो क्रिश मूवी याद आ जाएगी आपको, क्रिश मूवी में देखा है कि कितनी ऊंची ऊंची छलांग मारते हैं, ठीक है, ऋतिक रोशन है ना, उनके पास पावर्स होती है, इतनी ऊंची ऊंची छलांग मारता है भाई। और ऐसे ही क्रिस गेल इतने ऊंचे ऊंचे छक्के मारते हैं, है ना, मशीन की तरह भैया, एक बार मारा तो पार ही कर देना है। तो भाई ऐसे आपको याद हो जाएगा कि क्रिस गेल की Autobiography है six machine. Next is ace against odds, Sania Mirza. Ace आपने कार्ड्स खेले, कितने लोगों ने कार्ड्स खेले बताइएगा ज़रूर, ठीक है, बहुत खेले होंगे, मतलब नॉट जुआ, ओनली एंटरटेनमेंट। तो एस को इक्का बोला जाता है, है ना। और आपने देखा होगा कि अगर इक्का आ जाता है तो बहुत ही मज़े आ जाते हैं, क्योंकि इक्के को ना हम कहीं भी चल सकते हैं, मतलब इक्के को आप लोग इजीली चल सकते हो, मर्ज़ी से चल सकते हो, तो मज़े आ जाते हैं। तो सानिया मिर्ज़ा में थोड़ा सा मज़े मज़ा मज़ा ऐसा रिलेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है the race of my life, ये लिखी है मिल्खा सिंह की Autobiography. तो मिल्खा सिंह तो आप लोग भैया ये भी बहुत तेज़ दौड़ते हैं, है ना, तो रेस से आप लोग इनका डायरेक्टली नाम याद कर सकते हो, ठीक है, इंडियन ट्रैकर हैं ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। Standing my ground Matthew Hayden, तो मैथ्यू से हम लोग निकालेंगे मैथ। देखो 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 देखो, मैथ के ग्राउंड में अगर स्टैंड करना है, मैथ के ग्राउंड में अगर स्टैंड करना है, कर पाओगे? यार हार्ड तो लगता है बट कर लोगे, क्योंकि मैथ बहुत सारे स्टूडेंट को हार्ड लगती है। तो हार्ड मतलब हेडन मैथ्यू या फिर हेडक होता है मैथ से वैसे भी यार बहुत ज़्यादा है ना, कौन पढ़ेगा फॉर्मूले इतने सारे। तो मैथ के ग्राउंड में स्टैंड करना बड़ी हेडक की बात है। Ponting at the close of play, Ricky Ponting, तो नाम में ही आ रहा है देखो पॉन्टिंग पॉन्टिंग, बस ऐसे याद हो जाएगा। प्लेइंग इट माई वे, भैया मेरे तरीके से अगर खेलना है, ऐसा थोड़ा सा ना बुक के नाम में देख लो, मेरे तरीके से अगर खेलना है तो क्या करना पड़ेगा, सच बोलना पड़ेगा, ठीक है, सच के बिना काम नहीं चलेगा। तो सच मतलब सचिन तेंदुलकर की Autobiography बहुत फेमस है, डायरेक्टली भी याद कर सकते हो। प्लेइंग टू विन, ये किसकी Autobiography है, सानिया मिर्जा की। तो इन्होंने क्या बोला कि भैया अगर जीतने के लिए खेलना है तो नहा कर आओ, बिना नहाए काम नहीं चलेगा। तो नहवार में थोड़ा सा नहाकर से रिलेट करेंगे, ठीक है। A B the autobiography A B de Villiers की है, ये तो नाम में ही देखो आ रहा है तो यार डायरेक्टली याद हो जाएगा। The autobiography Benjamin, Benjamin Franklin की है, ये भी नाम में आ रहा है बिल्कुल, तो ये डायरेक्टली याद हो जाएंगे, इसमें कोई ट्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। द टेस्ट ऑफ माई, ये रिपीट हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट है देखो my music my life Ravishankar, ठीक है। अब इसे कैसे याद करेंगे, इसे देखो याद करने का बहुत ही आसान तरीका है, कोई कोई भारी तरीका नहीं है बिल्कुल भी। माई म्यूज़िक माई लाइफ, देखो लाइफ में ना म्यूज़िक होता है ना तो एकदम रब की याद दिला देता है, मतलब मज़ा आ जाता है एक तरीके से, हमें खुशी होती है, ठीक है, रब की याद आ जाती है लाइफ में म्यूज़िक हो तो, ठीक है। तो रब शंकर तो हमारे भगवान जी हैं, शंकर पे बहुत सारे गाने भी बने हुए हैं शंकर महादेव पे, तो ऐसे भी याद कर सकते हो कि शंकर महादेव पे बहुत सारा म्यूज़िक बना हुआ है, तो लाइफ में मज़े आ जाते हैं उसे सुन के। Next is freedom in exile, जो कि दलाई लामा की बुक है। फ्रीडम, फ्रीडम अगर चाहिए तो दलाली नहीं करनी पड़ेगी, दलाली नहीं चाहिए भाई। दलाली ऐसा होता है ना कि कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर, एक जगह टिक के रहो तो फ्रीडम मिलेगी, ठीक है। तो फ्रीडम में दलाली नहीं चलेगी। My story of experiment with truth, बहुत इंपॉर्टेंट, महात्मा गांधी जी की बुक है। सो गांधी जी ने ना सच के लिए बहुत एक्सपेरिमेंट किए, ऐसे आपको बुक याद हो जाएगी, ठीक है। ट्रुथ और एक्सपेरिमेंट याद बुक में आ जाएगा तो याद हो जाएगा। Waiting for a visa, B R Ambedkar यानी भीमराव अंबेडकर जी की बुक है, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, याद आया? कैसे याद करेंगे देखो, waiting for a visa, visa का वेट कर रहे हो, वीज़ा मिलना कोई आम बात नहीं होती कि ऐसे ही मिल जाएगा वीज़ा। तो इससे क्या करो भैया, अम्बे माते, अम्बे माँ से प्रार्थना करो कि वीज़ा मिल जाए, है ना। तो बस अम्बे से Ambedkar. All from memory, B B Acharya, B B Acharya की बुक है ये। तो देखो आचार्य बिल्कुल शुद्ध हिंदी में टीचर को बोला जाता है, ठीक है। अगर आप बहुत हिंदी मीडियम में पढ़ोगे तो आपने सुना होगा ये वर्ड, आचार्य बोला जाता है टीचर्स को। तो आपने देखा होगा कि हमारे जो टीचर्स होते हैं ना, सारे टीचर्स हमारी मेमोरी में ज़रूर रहते हैं, भूलते नहीं हैं हम किसी भी टीचर को। तो टीचर जो होते हैं वो मेमोरी में रहते हैं, ठीक है, ऐसे याद हो जाएगा। तो नेक्स्ट बुक देखिए क्या है, how I become a Hindu. तो देखो हिंदू और राम सीता डायरेक्ट याद हो जाएगा आप लोगों को। हिंदू धर्म के राम सीता बहुत फेमस है, आ, मतलब हमारे जो गॉड हैं, ठीक है। Why I am an atheist, atheist का मतलब देखो क्या होता है, नास्तिक, मतलब जिसको भगवान पे विश्वास नहीं होता उसको बोलते हैं एथीस्ट, ठीक है। और भगत जो होते हैं, भगत तो क्या होते हैं, आस्तिक होते हैं, तो ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हो गए, नास्तिक आस्तिक। तो ये बुक इस तरीके से याद हो जाएगी। और भगत सिंह की तो बहुत फेमस बुक है, तो आपको डायरेक्टली भी याद करनी चाहिए। The bandit queen of India Phoolan Devi. तो क्वीन को भैया फूल चढ़ाने पड़ेंगे, क्वींस को तो देखा होगा ना जब आते हैं स्वागत में फूल ही फूल बिछा दिए जाते हैं, ऐसे याद होगा। Truth love and a little malice, ये बुक किसकी है, खुशवंत सिंह की। तो भाई अगर खुश रहना है तो अपने प्यार से सच बोलो, नहीं तो क्या होगा, झगड़ा लड़ाई, है ना। तो खुश रहना है तो लव यानी अपने प्यार से सच बोलो, ट्रुथ बोलो, तो आप ज़िंदगी में खुश रहोगे। सो, ये हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है। अब थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, देखते हैं कितना स्टूडेंट्स को याद है। फर्स्ट बुक है देखो डॉटर ऑफ डेस्टिनी। तो हमने कैसे याद किया था कि डॉटर किस्मत से मिलती है, किस्मत वालों को, तो इनको जंजीरों में नहीं रखना चाहिए। तो बेनज़ीर भुट्टो जी की बुक जो है वो कौन सी है, डॉटर ऑफ डेस्टिनी। आप भी साथ साथ में रिवाइज करेंगे। One century is not enough, एक सेंचुरी काफ़ी नहीं है, कितनी चाहिए, सौ चाहिए। सौ से क्या हो जाएगा, सौरभ गांगुली हो जाएगा। एस अगेंस्ट ऑड्स, एस को हमने इक्के से रिलेट करा था और इक्का जब हमारे पास आ जाता है तो बड़े मज़े आ जाते हैं, ठीक है। तो हम उसे कहीं भी मर्ज़ी से चल सकते हैं। तो सानिया मिर्ज़ा की बुक है ace against odds. Wings of fire, भैया जब पंखों में आग लग गई तो पंख क्या हो गए, जल गए। जल जाती है कोई चीज़ तो काली हो जाता है, काला मतलब कलाम। तो ये क्या है, एपीजे अब्दुल कलाम जी की Autobiography है। माई म्यूज़िक माई लाइफ, तो म्यूज़िक लाइफ में होता है तो रब की याद हो जाती है, या फिर शंकर महादेव पे बहुत म्यूज़िक बना है आजकल। तो ये किसकी बुक है, ये बुक है रविशंकर की। देखा, बिल्कुल हमें बुक से ही याद हो गए, हमें हिंट भी नहीं लेनी पड़ी। देखो ज़्यादा जो इनकी किसकी ऑटोबायोग्राफी है, पर्सनैलिटीज़ की भी हमें डायरेक्टली याद हो गई। तो आप लोगों को भी ऐसे ही याद हो जाएंगी। तो ये आज की हमारी वीडियो थी जिसमें हमने कुछ इंपॉर्टेंट करा, जो अभी रह गए हैं ना इम्पॉर्टेंट, वो हम लोग अगली वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके प्लीज़ कि वीडियो कैसी लगी, कैसी आपको ये मेमोरी टेक्निक लगी, और कोई भी अभी भी डाउट, कोई क्वेरी हुआ करे तो आप लोग मुझे कमेंट किया करें, मैं सबके कमेंट रीड करती हूँ। तो चलिए मैं मिलूँगी आप लोगों से अगली वीडियो में इसके पार्ट नंबर सेकंड पे। Thank you so much for watching this video.